Hello guys, this is Vivek Pandey, welcome to Adda247 YouTube channel. दोस्तों ये जैसे कि मालूम है ये सेशन है कंप्यूटर साइंस के लिए और यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कंप्यूटर के बहुत सारे टॉपिक जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज के टॉपिक में क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो दोस्तों आज के टॉपिक में मैं डिस्कस करने वाला हूँ malware के बारे में। Malware क्या है, उसके टाइप कितने होते हैं और ये क्या-क्या चीज़ इसमें इस्तेमाल किए जाते हैं, उन सारे बारे में चर्चा करेंगे आज के सेशन में। सेशन स्टार्ट करने से पहले सबको पहले हैप्पी न्यू ईयर। मैं उम्मीद करता हूं, मैं ये विश्वास रखता हूं कि नए वर्ष का जो भी आपने सपने देखे वो सपने ज़रूर पूरे होंगे। तो सपने ज़रूर देखो, उसे प्लान करो और उस पर काम करो ताकि जो भी 2023 के आपके जो एम है, जो गोल है, उसे ज़रूर अचीव कर सके। और इसी मध्य, इसी मिशन के साथ हम लोग इस साल की शुरुआत करेंगे और ये सेशन रोजाना मैं सुबह पाँच बजे आपको तक पहुंचाऊंगा। या तो आप लाइव देखें या तो बाद में भी ये सेशंस को ज़रूर देखें, क्योंकि यहाँ पे वो कंटेंट प्रोवाइड करूंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होगा और आपके इंफॉर्मेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होगा। तो दोस्तों आज के सेशन में जैसे मैंने बताया कि आज मैं जिक्र करूंगा अबाउट the malware. Malware क्या है, उसके क्या प्रकार होते हैं, ये सारे प्रश्न के सवाल हैं जो आप ढूंढ पा रहे हैं, उसका जवाब आज के सेशन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए सेशन के स्टार्ट करते हैं बच्चों। यहाँ पे बच्चों जैसे कि आपको मालूम है कि malware के बारे में अगर हम एक लाइन कहें तो सिंपल सा बात है, आप एक परिभाषा यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने आसान भाषा में यहाँ परिभाषा लिखा, malware is a type of malicious software, a program which harmful our system. ये सिंपल सा बात है। Malware that means malicious, आप समझिएगा इन चीजों को, मेरी बातों को ध्यान रखिएगा। Malware that means malicious यानी कि वो चीज जो नुकसान करे, यानी दुनिया का कोई भी प्रोग्राम, अगर हम कंप्यूटर की बात करते हैं यहाँ पे, तो दुनिया का कोई भी प्रोग्राम, कोई भी सॉफ्टवेयर जिससे हमारे सिस्टम के परफॉर्मेंस पे नुकसान पहुंचता है तो वो मेरा malware की कैटेगरी में, वो कुछ भी हो सकता है। ठीक है, हो सकता है कि आपका वीएलसी प्लेयर का भी वो प्लेयर हो सकता है, हो सकता है कि वो आपका इमेज भी हो जाए, आपके वीडियोस भी जो आपके पर्सनल वीडियोस हैं वो भी कहीं ना कहीं अगर आपके सिस्टम को नुकसान पहुंचा रहे हैं, आपके सिस्टम को स्लो कर रहे हैं, वो स्टार्ट नहीं होने को दे रहे हैं, फाइल करप्ट कर रहे हैं, तो वो भी आपका malware है। तो दुनिया का कोई भी सॉफ्टवेयर, ठीक है, इवन की हार्डवेयर भी हम यहां पे कह सकते हैं, जिससे मेरा सिस्टम को नुकसान पहुंचे उसे हम लोग malware कहेंगे। चूंकि लेकिन चूंकि यहाँ पे डिस्कस सिर्फ वेयर के बारे में कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम लोग मेलिशियस प्रोग्राम को कैटेगरी में रखते हैं। तो याद रखिएगा malware है क्या, एक ऐसा मेलिशियस प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर जिससे हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, वो मेरा होगा malware. ठीक है, एक लाइन में समझ में आ गया, मैं उम्मीद करता हूं malware का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब यह सवाल आता है सर ये malware क्या है, ये virus क्या है। ठीक है, तो बेसिकली बच्चों मैं बता दूं कि malware का ही टाइप होता है virus, यानी जो पेरेंट है वो है malware और उसके जो बच्चे हैं वो है virus. ठीक है, तो इसी तरह बहुत सारी कैटेगरीज बांटी गई है, तो हम यहाँ देख सकते हैं जैसे virus, worm, trojan horse, spyware, ransomware, rootkit, ये सब क्या है, ये सब malware के टाइप है। बच्चे ये कंफ्यूज कर जाते हैं कि virus malware का टाइप होता है या malware virus का टाइप होता है। तो याद रखिएगा virus is the type of malware, worm is the type of malware, trojan horse is the type of malware, spyware is the type of malware, यानी ये सब है malware का टाइप होता है। यानी वो सारे प्रोग्राम है, वो सारे ये सॉफ्टवेयर हैं जिसका उपयोग करके हम अपने सिस्टम को नुकसान पहुंचाते हैं।
ठीक है, हम उपयोग नहीं करते, ये इनडायरेक्टली वे में हमारे सिस्टम में उपयोग हो जाता है। तो चलिए इन सारी चीजों के बारे में हम डिस्कस करते हैं कि सर virus क्या होता है और वॉर्म क्या होता है। तो बच्चों सब में बहुत आंतरिक अंतर है, अगर हम देख सकते हैं। Vital information resource under C जो virus का फुल फॉर्म होता है, ये नॉर्मल सी चीजें हैं। मैं बात करता हूं virus के बारे में, तो it is type of malware which attach itself and modify the program and software. कहने का मतलब क्या है, virus हमारे सिस्टम में अगर आता है तो उसका आने का तरीका यह होता है कि कोई भी प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर आप कहीं दूसरे रिसोर्स से ला के अपने सिस्टम में अटैच करते हो तो उसी फाइल के साथ वो एड ऑन हो जाता है। उदाहरण के तौर पे आप पेन ड्राइव लिए, किसी दूसरे के लैपटॉप से आपने की मूवी लाया और अपने पेन ड्राइव लैपटॉप में अटैच कर लिया, मूवी लाए किसी लैपटॉप से और अपने लैपटॉप में अटैच कर दिया। अब उस मूवी में हो सकता है कि virus है और वो आपके सिस्टम में जाके इन्फेक्टेड कर देगा। आप पेन ड्राइव लेते हैं किसी दूसरे के लैपटॉप से या दूसरे के सिस्टम से, आप फोटोज लेते हैं, मूवीज लेते हैं, सॉफ्टवेयर लेते हैं और अपने सिस्टम में वो अटैच करते हैं। तो इससे क्या होता है, उसी के साथ ये virus भी आता है और आपके सिस्टम को आके हार्म करता है। तो that means virus का जो नेचर होता है वो क्या करता है, किसी के साथ अटैच होके आता है। ठीक है, ये कुछ इसको हेल्पिंग फाइल चाहिए होगा या फिर आप नॉर्मल सी चीज़ें कहीं से भी हम लोग ऑनलाइन भी चीज़ें करते हैं कि डाउनलोड कर लिए भाई, तो वो भी हमारा क्या है अटैच होके आ जाता है। तो यानी सिंपल सा बात है, virus के बारे में एक सिंपल सा लॉजिक यही है कि इट अटैच इटसेल्फ, ये खुद को किसी के साथ अटैच करके ही आएगा, इंडिपेंडेंट नहीं आएगा। अगर ऐसा हम सोचते हैं दिमाग में कि नहीं एक virus क्या है तो एक इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है, ऐसा नहीं है। वो किसी भी आपका वर्ड का फाइल हो सकता है, आपका एक्सेल का फाइल हो सकता है, आपका इमेज का फाइल हो सकता है, कुछ भी आपके जो यूजेबल फाइल है आप कहीं से लाते हैं, यूज करते हैं अपने सिस्टम में, तो उसी में वो अटैच हो जाता है। दैट मीन्स virus क्या है तो इट अटैच इटसेल्फ. अब इसी से मिलता जुलता एक टर्म हमारा है वो है वॉर्म। वॉर्म क्या है, इसका कोई फुल फॉर्म नहीं है। आ, ये क्या है, ये मेरा सेल्फ रिप्लिकेटिंग होता है और ये प्रोग्राम को मॉडिफाई नहीं करता है। अब दोनों में अंतर समझिएगा, बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं virus और वॉर्म के बीच में, दोनों में फर्क क्या है। सिंपल सा याद रखिएगा, ये जो वॉर्म है ये रिमोटली अटैच करेगा, यानी कहने का मतलब ये है दोस्तों याद रखिएगा कि वॉर्म तब हमारे सिस्टम में अटैक मारता है जब हम नेटवर्क में आते हैं, लेकिन virus के साथ वो कंडीशन नहीं है, वो ऑफलाइन भी आ जाता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि वॉर्म जो होगा वो मेरा रिमोटली अटैक मार सकता है, लेकिन virus जरूरी नहीं है कि सिर्फ रिमोटली ही अटैक मारेगा, वो आपका स्टिल जो सिस्टम है उस पर भी अटैक करता है। जैसे पेनड्राइव वगैरह से काम कर लिए, ये सेल्फ रिप्लिकेटिंग करता है। सेल्फ रिप्लिकेटिंग कहने का मतलब क्या हो गया, ये खुद एक फाइल क्रिएट कर सकता है, ये खुद एक फाइल क्रिएट कर सकता है और ये प्रोग्राम को मॉडिफाई नहीं करता। दोनों में अंतर क्या है वो समझिएगा। virus क्या कर रहा है, किसी प्रोग्राम के साथ अटैच होकर आ रहा है और उस प्रोग्राम की प्रकृति को बदल दे रहा है। लेकिन वॉर्म क्या कर रहा है, एक इंडिपेंडेंट फाइल आ रहा है और वो किसी फाइल को इन्फेक्टेड नहीं कर रहा है, वो आपके सिस्टम में आके बैठ गया।
मकसद क्या होता है वॉर्म का? वॉर्म का मकसद होता है आपके सिस्टम को स्लो कर देना, ठीक है। आप इसको आसान भाषा में समझ सकते हैं कि ये टेक्निकली कर क्या रहा है, तो आपके सिस्टम को स्लो कर देता है। स्लो कहने का मतलब क्या है, जैसे virus है आपके फाइल को करप्ट करता है, वो एग्जीक्यूटेबल फाइल को करप्ट कर दिया, यानी फाइल करप्ट हो रहा है तो दैट मीन्स आपके सिस्टम में virus है, लेकिन आपका सिस्टम स्लो हो रहा है, आ, कुछ अनवांटेड प्रोग्राम है खुद ब खुद इंस्टॉल होते जा रहे हैं सिस्टम में, तो दैट मीन्स वो वॉर्म है। तो ये वॉर्म और virus का अंतर के बारे में समझ लीजिएगा। दोनों में अंतर यही है कि वायरस, virus क्या करता है, तो वो अटैच होके आता है और प्रोग्राम को वो मॉडिफाई कर देता है या फाइल को मॉडिफाई कर देता है। लेकिन वॉर्म जो है वो हमारा सेल्फ रिप्लिकेंट फॉर्म में आएगा और ये किसी प्रोग्राम को मॉडिफाई नहीं करेगा, ये डायरेक्ट आके आपके, मतलब सिंपल सा बात समझिए, आपके सिस्टम का लोड बढ़ा दिया, कुछ एडिशनल सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया, कुछ एडिशनल पॉपअप आ गया और वो आके धीरे धीरे आपके सिस्टम के परफॉर्मेंस को रिड्यूस कर देता है। तो परफॉर्मेंस रिड्यूस हो रहा है आपके सिस्टम का, दैट मीन्स वॉर्म का अटैकिंग है। कोई फाइल करप्ट हो रहा है, दैट मीन्स वो virus है। virus का और भी सारे टाइप होते हैं जो आगे वाले सेशन में कभी हम जिक्र करेंगे, लेकिन फिलहाल ये दोनों के अंतर बारे में समझ लीजिएगा। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है कि वॉर्म जो है वो मेरा रिमोटली अटैक करता है, लेकिन virus जो है जरूरी नहीं कि रिमोटली मेरा अटैक करेगा, ठीक है। तो ये दोनों में अंतर समझ में आ गया। तीसरा जो पॉइंट है वो है spyware. spyware क्या है? नाम से ही स्पाई का मतलब होता है जासूसी करना। स्पाई का मतलब क्या होता है दोस्तों? जासूसी करना। तो spyware बेसिकली है क्या, एक बार स्टेटमेंट को पढ़ते हैं फिर इसको हम समझाते हैं। Spy spyware is a type of malware software which gathered information from your system and transfer to another without the knowledge of end user. It can also happen by hardware. ठीक है, चलिए, तो spyware that means जासूसी करना। ये जासूसी कैसे होगा? सिंपल सा बात है, जासूसी किसी कोई अपने लिए नहीं करता है, किसी थर्ड पार्टी के लिए ही जासूसी करता है। अगर मुझे ये बताया जाए कि कोई हमें एक कॉन्ट्रैक्ट दे दे, भाई ये एक्स नाम के लड़के पे नज़र रखो, तो नज़र रखना दैट मीन्स मैं क्या कर रहा हूँ, मैं स्पाई का काम कर रहा हूँ, मैं जासूसी कर रहा हूँ, मैं आप पे नज़र रखना, आपका सारा इंफॉर्मेशन ले, मैं वो किसी और को ट्रांसफर कर रहा हूँ। तो वही चीज़ है spyware. spyware क्या करता है, टेक्निकली इसके माध्यम से आपके कंप्यूटर में कुछ सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर दिया जाता है, कुछ प्रोग्राम को डाल दिया जाता है, वो ऑनलाइन भी डाल दिया जा सकता है, ऑफलाइन भी डाल दिया जा सकता है, ठीक है। और फिर उस सॉफ्टवेयर का काम ये होता है कि वो या उस प्रोग्राम का ये काम होता है कि आपके सिस्टम से डेटा को गैदर करेगा और किसी और को ट्रांसफर करेगा, ठीक है। यानी आपके सिस्टम का डेटा चोरी करके किसी और को अगर हम भेज रहे हैं तो इस टाइप की एक्टिविटी है या ये काम जो सॉफ्टवेयर कर रहा है उसे हम लोग spyware सॉफ्टवेयर कहेंगे। और spyware भी एक मेलिशियस सॉफ्टवेयर ही है, यानी कि मेलिशियस सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम होता है। तो याद रखिएगा spyware में टेक्निकली हो क्या रहा है, तो आपके सिस्टम में कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है, आपके सिस्टम का डेटा चोरी होता है और किसी थर्ड पार्टी को वो ट्रांसफर होता है। और एक लाइन मैंने लास्ट में मेंशन किया, it can be also happen hardware, ये हार्डवेयर से भी हो सकता है। उदाहरण के तौर पे जैसे कि हम पेन ड्राइव लगा के हम डेटा किसी को ट्रांसफर कर दें बिना बताए, तो वो भी आपका एक तरह से स्पाई, यानी आपको बिना बताए आपके सिस्टम का डेटा किसी को और दे दें, दैट इज द spyware.
हम किसी भी तरीके से करें। मोस्टली ये सॉफ्ट, चूंकि आजकल हार्डवेयर की उतनी यूजेज होती नहीं है, आजकल प्रोग्रामिंग के या कि क्योंकि नेटवर्किंग में हम लोग जुड़े हुए हैं तो नेटवर्किंग में हमें एक्सेस करना आसान हो जाता है, तो ये नेटवर्क के माध्यम से ही हो जाता है। आप कोई भी चीज़ वहाँ पे ऑनलाइन जा रहे हैं, किसी भी साइट पे जा रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली कुछ कुछ ना कुछ डाउनलोड आपके लैपटॉप में हो जाता है। तो हो सकता है वो ऐसा सॉफ्टवेयर है जो स्पाई का काम कर रहा है और आपके सिस्टम के डेटा को कहीं और ट्रांसफ़र कर रहा है, ठीक है। तो आपके लिए इतना नुकसानदायक नहीं है, लेकिन समझो अगर ये बैंक में हो जाए, समझो कि अगर ये किसी रेलवेज में हो जाए, समझो किसी मिनिस्ट्री के लैपटॉप में ऐसा हो जाए, तो कितना ये हार्मफुल होगा spyware. तो spyware बेसिकली जासूसी का काम होता है, ठीक है। अब चौथा जो इंफॉर्मेशन है दोस्तों, ransomware. ransomware क्या है? तो नाम से ही रैंसम का मतलब होता है फिरौती, ठीक है, फिरौती देना। फिरौती समझते हो ना? आ, जैसे कि आ, मैंने आपको किडनैप कर लिया और मैं आपको बोल रहा हूँ, किडनैप कर लिया किसी को और फिरौती मांग रहा हूँ कि आप मुझे पाँच लाख रुपए दो तो ये काम आप, ये बच्चा आपका छूटेगा या फिर आपका ये काम होगा। ऐसे करके मूवीज वगैरह में हम लोग देखते हैं, तो वही चीज़ें हैं। ये ransomware है क्या? तो बेसिकली जब आपके सिस्टम में ransomware अटैक करता है, एक बार स्टेटमेंट पढ़ लो, Uh, it is a type of malware which attack on a system and block some services, and for resuming those services it demands some ransom amount. होता क्या है दोस्तों ransomware में? बेसिकली ये जब अटैक, इसके भी बहुत सारे टाइप होते हैं, मैं इसके बारे में चर्चा करूंगा आगे के सेशन में, लेकिन फिलहाल ransomware का कॉन्सेप्ट दिमाग में सम-, समझ लीजिए क्या है कि ransomware एक ऐसा malware सॉफ्टवेयर है या अटैक है जो आपके सिस्टम में जब ये किया जाता है तो कुछ सर्विसेज को ब्लॉक कर दिया, जैसे स्क्रीन ब्लॉक कर देना, हो सकता है आपका टास्क मैनेजर ब्लॉक कर दे, हो सकता है कि आपके कंट्रोल पैनल को ब्लॉक कर दे, ऐसे कुछ कुछ घटना सर्विसेज हैं जिसको ब्लॉक कर देता है। अब उन सर्विस को रिज्यूम करना है, यानी फिर से अगर हमें उस सर्विस को यूज करना है तो हमें वहां पे एक पॉपअप आता है कि you have to pay some ransom amount, आपसे कुछ अमाउंट मांगा जाता है ताकि आप इस सर्विसेज को रिज्यूम कर सकें, ठीक है। अब वो जो अमाउंट है वो या तो बिटकॉइन के फॉर्म में हो सकता है या गिफ्ट कूपन के फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में। ये जो स्टार्टिंग में जब ये प्रचलित हुआ था तो बेसिकली ये बिटकॉइंस के फॉर्म में वहां पर रैंसम अमाउंट मांगा जाता था। बिटकॉइंस आपको मालूम है, उसमें मैंने सेशंस भी किए थे। तो पहले था बिटकॉइंस के फॉर्म में, आज के दौर में और भी तरह तरह से आपके फिरौती मांगी जाती है, वो गिफ्ट कूपन के रूप में भी हो सकता है या किसी और भी रूप में आपके ये रैंसम अमाउंट हो सकता है। तो ये इसका जो सबसे की फैक्टर ये है कि ये क्या करता है, फिरौती की मांग करता है, यानी कि आपके सर्विसेज को रिज्यूम करने के लिए ये फिरौती यानी रैंसम अमाउंट का डिमांड करता है। ये बैंक में हो चुका है ऐसी घटना है, वो एटीएम्स पे अटैक हुआ था, एटीएम मशीन्स में अटैक हुआ था और कुछ सर्विसेज ब्लॉक करी गई थी और उसको रिज्यूम करने के लिए कुछ आपसे पैसे मांगे गए। अब आप अपने दिमाग में ये मत रख लेना कि सर मेरे सिस्टम में क्या ब्लॉक कर लेगा, तो आप उसका टारगेट नहीं हो, लेकिन आप अगर बैंक के एम्प्लॉय हो तो आप टारगेट हो, ठीक है। अगर मेरे लैपटॉप पे भी कुछ अटैक हो जाए तो क्या ले जाएगा भाई, नोट्स पड़े हुए ले जाओ नोट्स, ठीक है। लेकिन अगर मेरे लैपटॉप से अगर बैंक कनेक्ट है तो समझो कि कितना सारा डेटा मेरे पास है।
अगर मेरे लैपटॉप में पूरा डेटा आ जाए, मान लो कि Adda247 के सारे डेटा है, तो मेरा लैपटॉप वहां पे हार्मफुल हो जाएगा। तो ऐसे कर, ऐसे चीज़ों को सिक्योरिटी मांगी जाती है, ऐसे चीज़ों को सिक्योर रखना पड़ता है। लेकिन इस पे अगर अटैक होता है तो कोई अगर पैसे भी मांगेगा तो लोग दे देगा। तो इसीलिए इसमें इसको कहा गया ransomware, क्योंकि इसमें फिरौती की मांग की जाती थी, उन सर्विसेज को रिज्यूम करने के लिए कुछ डिमांड वहां पे किए जाते थे और वो फुलफिल होता था। ये अटैक अभी भी चल रहा है। आप इसको बहुत तरह तरह से कैटेगराइज कर सकते हैं, जैसे फिशिंग को भी इस कैटेगरी में ले सकते हैं। फिशिंग एक अलग चीज़ है जो बहुत पहले से चला आ रहा है, तो इस पे हम और विस्तार से जिक्र करेंगे जब इसके टाइप के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन फिलहाल अगर आपके दिमाग में ransomware का शब्द आ रहा है तो उसका उत्तर यही है कि सर ransomware है क्या? एक ऐसा प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर जो हमारे सिस्टम में जब अटैक करता है, अब अटैक करने के बाद कुछ सर्विसेज को वो ब्लॉक करेगा, कुछ सिस्टम्स को ब्लॉक करेगा और उन सर्विसेज को रिज्यूम करने के लिए वो कुछ रैंसम अमाउंट को डिमांड करता है। तो ये रैंसम अमाउंट ही है, वो ransomware का एक की फैक्टर है दोस्तों। तो I hope ransomware के बारे में आपके दिमाग में चीजें छप गई होगी। चलिए अब मैं बात करता हूं अगला पॉइंट पे। अगला है एक, एक और अटैक है जिसका नाम है रूट किट। रूट किट नाम से मालूम है सर, रूट, रूट का मतलब क्या होता है? जड़ें, जड़ें, किसी भी पेड़ का जड़। अगर हम किसी भी पेड़ के जड़ को ही अगर काट दें या उसको कुछ ऐसा कर दें, डिस्ट्रॉय कर दें, तो पेड़ ही खत्म हो जाएगा। आप इसको ऐसे समझिए, अगर किसी भी पेड़ को अगर रूट को ही हम लोग अगर डिस्ट्रॉय कर दें तो वो पूरा क्या होगा, पेड़ ही खत्म हो जाएगा। दो चार दस दिन में वो पेड़ सूख के गिर के खत्म हो जाएगा। तो उसी से ये प्रेरित है। समझते हैं क्या है। A rootkit is a type of malware designed to give hacker access to and control over a target uh, device. Although most rootkit affect the software and the operating system, some can also infect your computer hardware and firmware. चलिए बात करते हैं दोस्तों, ये कहना क्या चाह रहा है, रूटकिट एक ऐसा आपका अटैक होता है आपके सिस्टम में जो रूट को ही जाके हट, हिट करता है। अब रूट कहने का मतलब क्या है समझिए थोड़ा, आप अपने लैपटॉप पे समझिए। अगर आपके लैपटॉप का ऑपरेटिंग सिस्टम ही अगर करप्ट हो जाए तो कोई और सॉफ्टवेयर चल पाएगा क्या? नहीं चल पाएगा। तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम को हिट कर देना। किसी भी नेट, अगर हम किसी नेटवर्क सिस्टम की बात करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को ही जाके हिट कर देना, यानी एडमिनिस्ट्रेशन को ही हैक कर लेना, ठीक है। हमारे लैपटॉप में ऑपरेटिंग सिस्टम को ही हैक कर लेना। और भी आप देख सकते हैं कि फर्मवेयर, अगर बायोस को ही हिट कर दे, अगर मान लो भाई कंप्यूटर स्टार्ट होने के लिए सबसे रूट चीज क्या है, बायोस। बायोस कहां स्टोर है, तो रोम में स्टोर है, तो बायोस को ही जो हिट कर देगा, तो भाई अगर बायोस मेरा अगर खराब हो गया तो मेरा लैपटॉप ही स्टार्ट नहीं होगा, यानी रूट को जाके हिट कर रहा है। तो रूट किट एक ऐसा malware होता है जो बेसिकली टारगेट बेस का होता है कि नहीं सर हम छोटे छोटे फाइल, जैसे virus क्या कर रहा था, हो सकता था आपके इमेज के फाइल को करप्ट कर रहा था, हो सकता था वीडियो फाइल को करप्ट कर, लेकिन अगर ऐसा virus आ जाए कि भाई मेरे कि वो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को ही करप्ट कर दे, अब ऑपरेटिंग सिस्टम ही करप्ट है तो क्या इमेज, क्या वीडियो, क्या सॉन्ग, क्या चैट, कुछ चलेगा ही नहीं। अगर आपके मोबाइल में एंड्रॉयड ही करप्ट हो जाए तो मोबाइल आपका काम करेगा क्या?
तो that's the targeted of rootkit. Rootkit का टारगेट ही ये होता है कि हम जाके किसी एडमिनिस्ट्रेशन लेवल को हिट करें। अगर इसको हिट हम कर देते हैं तो हम आसानी से वहां पर चीजें क्या होगा कि मेरा सारा जो मतलब सिंपल सा आप इसको समझते हैं, मेन विलन को अगर, अगर मार दिया जाए तो सारे तो मर ही जाएंगे ना। जैसे, अ, बाहुबली में आपने देखा था, अगर मेन जो, अ, विलन था वो मरा तो सारे लोग भाग गए ऐसे। तो वही, वही इसका मकसद है कि हम सी ड्राइव को ही करप्ट कर देते हैं, हम ऑपरेटिंग सिस्टम को ही करप्ट कर देते हैं, हम किसी नेटवर्क मेन सर्वर को ही करप्ट कर देते हैं, तो वो इसका टारगेटेड होता है। तो इसे ही कहा जाता है रूट किट। तो याद रखिएगा, रूट किट एक ऐसा malware है जो रूट फाइल यानी एडमिनिस्ट्रेशन फाइल यानी कि कंट्रोल सॉरी सी ड्राइव कह सकते हैं या ऑपरेटिंग सिस्टम, उसको जाके करप्ट करे तो उसे रूट किट malware कहते हैं। तो समझ में आ गया, सबको हम लोग एक जनरल बोलचाल की भाषा में सबको virus ही कह देते हैं, लेकिन सबका नेचर अलग-अलग है दोस्तों। virus अलग है, वॉर्म अलग है, ट्रोजन हॉर्स अलग है, ransomware अलग है। हाँ, सबको कलेक्टिवली हम लोग malware कह देते हैं, लेकिन एक हमारी मानसिकता ये बन गई है या हम लोग जनरल बोलचाल की भाषा में सबको virus ही कह देते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, सबके कुछ ना कुछ वहां पे, आ, एक फीचर्स हैं, सबके कुछ ना कुछ अलग क्वालिटीज होती है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट। अगला क्या है? अगला है ट्रोजन हॉर्स। ट्रोजन हॉर्स, ठीक है, ये भी एक तरह का आप कह सकते हैं malware ही है, और इसका मीन्स एक लाइन में मैंने इसके बारे में लिखा है, it is a type of Trojan horse any malware that misleads user of its true intent. कहने का मतलब क्या है, एक ऐसा अटैक आपके सिस्टम में होता है जो, आ, जो सॉफ्टवेयर का काम होता है उससे वो भटक जाता है। आप इसको ऐसे कह सकते हैं कि भटक जाना। उदाहरण के तौर पे अगर मेरे लैपटॉप में या हम वर्ड पे जब काम कर रहे हैं तो जैसे F1 की का दाम काम है हेल्प देना, ठीक है, F11 का काम है फुल स्क्रीन देना, ठीक है, F11 का काम है फुल स्क्रीन के, कंट्रोल सी का काम है कॉपी करना, कंट्रोल एक्स का काम है कट करना, कंट्रोल we का काम है पेस्ट करना। लेकिन कुछ ऐसा हो जाए कि भाई जो कंट्रोल एक्स कट करना चाहे वो कट ना होकर कुछ और ही हो रहा है, ठीक है, तो that means वो क्या हो रहा है, वो अपने रियल मकसद से इंटेंड हो रहा है, यानी डाइवर्स हो रहा है। तो अगर इस टाइप का काम हो रहा है आपके सिस्टम में तो मित्रों आपके सिस्टम में ट्रोजन हॉर्स ने अटैक किया है, ठीक है। अगर आपका लैपटॉप, आपके सॉफ्टवेयर, आपके प्रोग्राम अगर वो अपने ट्रू मकसद से यानी जो उसका काम है वो ना करके कुछ और ही कर रहा है, that means आपके सिस्टम में ट्रोजन हॉर्स का अटैक हुआ है, ठीक है। तो ये होता है ट्रोजन हॉर्स, जो इसका सबसे की फैक्टर होता है। Trojan horse any malware that mislead user of its true intent, यानी आपके जो ट्रू का मकसद है उसका जो काम होता है एक्चुअल वो ना हो कि कुछ और ही हो रहा है। ऐसा भी आपने फील किया होगा, बहुत सारे सॉफ्टवेयर में ऐसा होता है कि भाई आप मीडिया प्लेयर प्ले कर रहे हैं, प्ले ना होकर फॉरवर्ड बट का काम हो रहा है, तो that means वो हमारा ट्रोजन हॉर्स होता है दोस्तों। तो ऐसे करके ये सारे कुछ ए, चुनिंदा Malware के टाइप थे जिसको मैंने जिक्र किया, और भी कुछ सब टाइप बनेंगे जैसे कि फिशिंग क्या होता है, स्पूफिंग क्या होता है, इन सारे चीज़ों पे हम चर्चा करेंगे आने वाले सेशंस में और सारे चीज़ों के बारे में one by one deeply discuss करेंगे ताकि एग्जाम में अगर इसके रिगार्डिंग मेरे पास अगर प्रश्न बनेंगे तो वो भूलना नहीं चाहिए। अब एग्जाम में कुछ कुछ ऐसे होते हैं क्योंकि सब आपको थोड़ा बहुत क्लोजली रिलेटेड ही लग रहा है, तो वो हम क्वेश्चंस भी करवाएंगे आने वाले समय में, जिससे आपको ये डिफ-, डिफरेंसेस है वो क्लियर हो जाएगा कि नहीं सर थोड़ा थोड़ा तो अंतर तो सब में है। तो एक बार मैं रिवीजन करवा दूं दोस्तों, हम यहाँ पे जिक्र कर रहे थे Malware के बारे में। Malware है क्या? एक मेलिशियस प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर जो हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है उसे हम लोग Malware कहते हैं। That is the right. चलिए सर, कोई भी सॉफ्टवेयर हो सकता है, कोई भी प्रोग्राम हो सकता है जिससे हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचे, वो मेरा Malware है। दूसरा पॉइंट है सर, ठीक है सर ये तो Malware है, अब इसके टाइप तो दोस्तों virus, worm, Trojan horse, ransomware, rootkit, ये, ये सारे वो नाम है जो Malware की कैटेगरी में आते हैं, यानी वो सारे सॉफ्टवेयर हैं जिस जो कहीं ना कहीं हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचाते हैं। पहला ही मैंने बोला virus, vital information resource under siege, ये एक ऐसा Malware है जो अटैच इटसेल्फ करता है, यानी किसी एग्जिस्टिंग फाइल के साथ खुद को जोड़ लेगा, ठीक है, ये थोड़ा सा चुपके से सट के उसके साथ चला जाएगा और आपके सिस्टम को नुकसान पहुंचा देता है, तो वो हो गया virus. वॉर्म क्या होता है? जो सेल्फ रिप्लिकेटिंग होता है। याद रखिएगा ये हमारे ये प्रोग्राम को मॉडिफाई नहीं करता है, लेकिन virus क्या करता है? प्रोग्राम को मॉडिफाई करता है, अटैच होगा तो मॉडिफाई ही हो जाएगा। दूसरा, वॉर्म जो है वो रिमोटली हिट कर सकता है, ठीक है, रिमोटली ही हिट करेगा, मोस्टली वो रिमोटली ही हिट करता है, लेकिन virus के साथ वैसा कोई कंडीशन नहीं है कि वो रिमोटली ही हिट करेगा, ठीक है। तो ये दोनों में अंतर है, कंफ्यूज मत होइएगा। आ, तीसरा जो हमारा था दोस्तों वो शायद आ, तीसरा क्या था, एक सेकंड में देख लेता हूँ। हाँ, spyware था। तीसरा spyware क्या था दोस्तों? Spyware जैसे जासूसी करने का काम होता है, ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल करके जासूसी का काम करता है, और जासूसी क्या करता है, आपके सिस्टम के डेटा इंफॉर्मेशन को चोरी करके किसी और को ट्रांसफर करता है, that is called spyware. और ये ऑल्दो यहाँ पे पहले ये हार्डवेयर के माध्यम से भी किया जाता था, जैसे पेन ड्राइव लगा के आपको बिना बताए आपके सिस्टम का डेटा किसी और को दे दे। तो spyware जासूसी का काम है जिसमें आपके सिस्टम का डेटा बिना आपको बताए किसी और को ट्रांसफर कर रहा है, ठीक है, that is called spyware. उसके बाद ransomware है। Ransomware था क्या? तो ransomware सिंपल सा बात है, एक ऐसा अटैक जो आपके सिस्टम अटैक करने के बाद कुछ सर्विसेज को ब्लॉक करता है और उन सर्विसेज को फिर से रिज्यूम करने के लिए या एक्टिवेट करने के लिए आपके कुछ रैंसम अमाउंट का डिमांड करता है, that is called ransomware. दूसरा हमारा आया रूट किट। रूट किट वो हमारा virus या वो Malware है जो हमारे रूट प्रोग्राम को हीट करता है, जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम अगर करप्ट हो जाए तो सारा सिस्टम ही बैठ जाएगा, तो उसे कहते हैं रूट किट Malware. अगला आया ट्रोज, ट्रोजन हॉर्स। तो ट्रोजन हॉर्स सिंपल, सबसे सिंपल आसान था आपका, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, जो किसी भी प्रोग्राम को उसके ट्रू इंटेंट से डाइवर्ट करता है। जैसे मैंने उदाहरण दिया, कोई सॉफ्टवेयर है वो किसी अलग तरह से बिहेव करने लगे तो वो मेरा ट्रोजन हॉर्स हो गया। तो दोस्तों एक कंप्लीट पिक्चर मैंने यहाँ पे बताया अबाउट the Malware. कैसा लगा सेशन ये मुझे जरूर बताइएगा, और इसके साथ ही आप हमसे एक सेकेंड चलिए, तो ये था कंप्लीट सेशन जो मैंने malware के बारे में रखा। रोजाना ये वीडियो आपको सुबह पाँच बजे इस चैनल पर मिलेगी और हर दिन कुछ टॉपिक, कुछ प्रश्न उत्तर, अपकमिंग एग्जाम के रिलेटेड ये सारी जो कंटेंट है वो आपको इसी चैनल पर रोजाना सुबह पाँच बजे मिल जाएगी। आप लाइव देखो या बाद में देखो, इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, लेकिन देखो जरूर, ये मेरा आपका सजेशन होगा। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो आप ये काम जरूर कीजिए, लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। कमेंट कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आप हमसे और क्या एक्सपेक्ट करते हैं सेशन के रिगार्डिंग या मुझसे और कैसे कंटेंट की उम्मीद रखते हैं, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। उसी से मुझे प्रेरणा मिलती है कि अगला वीडियो मैं कैसे बनाऊं। तो काइंडली और आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आप हमसे एक्सपेक्टेशन क्या रखते हैं, ताकि उसी एक्सपेक्टेशन पे मैं यहाँ पे काम कर सकूं। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन में। तब तक के लिए good luck, good bye and take care दोस्तों।